तो अभी 2022 के दिसंबर में लोकसभा उपचुनाव में बीजेपी को हरा करके dimpleyadav ने बहुत बड़ी जीत हासिल की थी। लेकिन कुछ ही दिन बाद अभी जो चुनाव हुए हैं नगर पंचायत के, नगर पालिका के मैनपुरी में 10 सीटें थी दोस्तों, 10 में थे सपा ने केवल दो में ही जीत प्राप्त करी है, आठ हार गई है। दोस्तों इतनी बड़ी जीत हासिल करने के बाद लोकसभा में फिर अभी इतनी बड़ी हार कैसी हुई, इसका बताते हैं दोस्तों। तेज प्रताप यादव मैनपुरी के पूर्व सांसद हैं और वो मैनपुरी को देखते हैं, मैनपुरी में ही रहते हैं वो, लेकिन उनका जो रवैया है, व्यवहार है, लोगों से मिलना है, वो लोगों को समझ नहीं आता है। बताया जाता है कि पहली बात तो वो लोगों के पास जाते नहीं हैं, ज़्यादा लोगों से मिलते नहीं हैं, जाते भी हैं लोगों के कार्यक्रम में कोई बुलाता भी है तो वो पूरे फिर वहाँ अपने मोबाइल में ही लगे रहते हैं, किसी से कोई बात नहीं करना, कोई डिस्कशन नहीं करना, कोई राजनीतिक मुद्दे पर बात नहीं करना, लोगों के हित की कोई बात नहीं करना। तो इस प्रकार से लोग उनको अब धीरे धीरे पसंद करना कम करते जा रहे हैं। लोगों को पसंद होता है कि वो उनके बारे में बात करे, पूछे, कोई नेता है उनका हालचाल पूछे, जनता के बारे में पूछे, वहाँ के कामकाज के बारे में पूछे, वहाँ के विकास के बारे में पूछे, लेकिन ऐसा कुछ दिखाई नहीं देता है। तो इस प्रकार से वहाँ तेज प्रताप यादव अब जनता से दूरी धीरे धीरे बनती जा रही है, गैप बढ़ता जा रहा है। इसको दूर करने के लिए उनको अपने मोबाइल से दूर लोगों की बातें सुननी पड़ेंगी। लोगों के बीच में जाते हैं तो लोगों के बारे में ही बात करें, न कि मोबाइल में लगे रहें। कोई आप एक आम आदमी नहीं है, आप पब्लिक आदमी हैं, पब्लिक फेस हैं, आप राजनीति में हैं, तो ऐसा आप नहीं कर सकते हैं। दोस्तों इस प्रकार से वहाँ देखिए, अभी फ़िलहाल में ही बीजेपी को कितनी बड़ी हार मिली थी लोकसभा उपचुनाव में, लेकिन बीजेपी ने दोबारा वापसी करते हुए वहाँ आठ सीटें जीत ली, सपा को केवल दो सीटें मिली। ये बहुत बड़ी एक नाकामयाबी है सपा की, जबकि सपा के बड़े बड़े नेता वहाँ मैनपुरी में पड़े रहे, फिर भी आठ सीटें हार गई। तो दोस्तों ये सोचने का समय है, सोचने का सब्जेक्ट भी है और इस पर रणनीति बनाकर काम करने का विषय है। अगर अगर रणनीति सपा नहीं बनाती है तो ऐसे ही हार का सामना करती रहेगी और लगातार हारती रहेगी। दोस्तों ये जीत मुश्किल है सपा के लिए, जब तक अच्छे कदम नहीं उठाए जाएंगे।